Hello friends, welcome to PowerUp. आज हम incandescent bulb के बारे में जानेंगे। Incandescent bulb एक प्रकार की बत्ती है जो रोशनी उत्पन्न करने के लिए एक धातु सूत्र को गर्म करती है। जब बिजली धातु सूत्र फिलामेंट में पहुंचती है तो ये सूत्र गर्म होता है और जलता है। फिलामेंट टंगस्टन से बनाया जाता है क्योंकि इसका पिघलने का बिंदु ऊंचा होता है और यह मजबूती से बना होता है। इस प्रक्रिया में गर्मी उत्पन्न होती है, जिससे बल्ब चमकता है और रोशनी उत्पन्न होती है। लेकिन ये प्रक्रिया भी बहुत सारी ऊर्जा खपत करती है, इसलिए ये बल्ब आधुनिक Lighting प्रौद्योगिकियों के मुकाबले असंगत मानी जाती है। Incandescent bulb का निर्माण कार्य निम्नलिखित प्रमुख तत्वों से मिलकर होता है। एक, बल्ब केसिंग। बल्ब का थैला आमतौर पर शीशे का बना होता है, जो धातु के संज्ञक को सुरक्षित रखता है और रोशनी को बाहर निकलने देता है। टू, फिलामेंट। Incandescent bulb के मध्य में एक फिलामेंट होता है, जो रोशनी उत्पन्न करने के लिए गर्म होता है। ये सूत्र आमतौर पर टंगस्टन से बना होता है। तीन, इलेक्ट्रिक वायर। बल्ब के अंदर एक विद्युत तार होता है जो ऊर्जा को धातु सूत्र में पहुंचाता है, जिससे सूत्र गर्म होता है और रोशनी उत्पन्न होती है। डॉट गैस। कुछ incandescent bulb में एक विशेष गैस का भरा होता है, जो सूत्र को अधिक देर तक टिके रहने में मदद करता है और उसकी जीवनकाल को बढ़ाता है। पाँच, आधुनिक बल्ब में आमतौर पर एक बेस और फिलामेंट भी होता है जो इसको इंस्टॉल करने में मदद करता है और इसे एक Lighting उपकरण के रूप में प्रयोग करने के लिए संबद्ध करता है।